नमस्कार, आप देख रहे हैं वन न्यूज। मैं हूं आपके साथ चेतना चौधरी। चलिए बात करते हैं राष्ट्रीय खबरों की। पीएम नरेंद्र मोदी वियतनाम दौरे पर रवाना होंगे। 15 साल बाद कोई भारतीय प्रधानमंत्री वियतनाम के दौरे पर जा रहा है। इससे पहले साल 2001 में तत्कालीन पीएम अटल बिहारी वाजपेयी ने वियतनाम की यात्रा की थी। वियतनाम दौरे के जरिए पीएम मोदी चीन को कड़ा संदेश देंगे, क्योंकि दक्षिण चीन सागर पर अधिकार को लेकर वियतनाम और चीन के बीच तनाव की स्थिति है। ऐसे में पीएम मोदी का ये दौरा अहम माना जा रहा है। वियतनाम के बाद पीएम मोदी चीन के हांगझोउ के लिए रवाना होंगे, जहां उन्हें जी ट्वेंटी सम्मेलन में हिस्सा लेना है। चीन में 4 से 5 सितंबर को जी ट्वेंटी सम्मेलन होना है। 5 सितंबर को मोदी वापस देश लौटेंगे। सूत्रों के मुताबिक पीएम मोदी जिनपिंग के सामने न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में भारत की सदस्यता का मामला भी उठा सकते हैं। इस साल जून में चीन ने भारत की एनएसजी सदस्यता पर रोक लगा दी थी। 10 ट्रेड यूनियनों के 15 करोड़ वर्कर्स की हड़ताल शुरू हो गई है। इस देशव्यापी हड़ताल से बैंकिंग, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और टेलीकॉम जैसी जरूरी सेवाओं पर असर पड़ेगा। हड़ताल की वजह से बैंक, सरकारी ऑफिस और फैक्ट्रियां बंद रहेंगी। कुछ राज्यों में स्थानीय संगठनों ने भी हड़ताल में शामिल होने का फैसला किया है। इस वजह से यातायात व्यवस्था पर भी असर पड़ सकता है। बता दें कि इन संगठनों की आपत्ति बीमा और रक्षा जैसे क्षेत्रों में विदेशी निवेश के नियमों के आसान बनाने को लेकर है। घाटे में चल रहे सार्वजनिक उपक्रमों को बंद करने की योजना का भी श्रमिक संगठन विरोध कर रहे हैं। ट्रेड यूनियन सरकारी पेंशन फंड और स्टॉक मार्केट में अधिक पैसा लगाने के सरकार के आदेशों का भी विरोध कर रही है। वायुसेना प्रमुख अरूप राहा ने कहा है कि PoK आज भी शरीर में कांटे की तरह चुभता है। उन्होंने इशारा किया कि अगर उच्च नैतिकता की बजाय सैन्य समाधान से हल निकालने की कोशिश की जाती तो PoK आज भारत के पास होता। उन्होंने कहा कि 1971 की लड़ाइयों में भारत ने वायुसेना की ताकत का पूरा इस्तेमाल नहीं किया। सुरक्षा जरूरतों में भारत की ओर से व्यवहारिक नजरिया नहीं अपनाया गया। बता दें कि PoK को लेकर भारत पाकिस्तान के बीच जुबानी जंग जारी है। पाकिस्तान द्वारा कश्मीर हिंसा का मुद्दा उठाए जाने के बाद भारत ने विदेश सचिव स्तर की चर्चा में PoK पर बातचीत का प्रस्ताव रखा है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कश्मीर में जारी हिंसा के बीच सभी दलों के साथ हुई बैठक में साफ संदेश दिया था कि जम्मू कश्मीर, लद्दाख और PoK भारत का हिस्सा है। भारत के खिलाफ पाकिस्तान का एक और असली चेहरा सामने आया है। पाकिस्तान ने अपने यहां सभी भारतीय टीवी चैनलों के प्रसारणों पर रोक लगा दिया है। पाकिस्तान मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan electronic media regulatory authority ने भारतीय टीवी चैनलों के डीटीएच सर्विस प्रसारण पर रोक लगा दिया है। पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर भारतीय टीवी चैनलों के दर्शक हैं। आखिर भारतीय चैनलों के प्रसारण पर रोक क्यों लगाई गई है, इसका खुलासा पाकिस्तान की ओर से अभी तक नहीं किया गया है। शायद टीवी चैनलों पर बैन लगाकर पाकिस्तान अपनी खीज निकाल रहा है।
जनगणना के नए आंकड़ों के मुताबिक देश में शिक्षा के मामले में जैन समुदाय के लोग सबसे आगे हैं, जबकि शिक्षा के मामले में मुस्लिम समुदाय सबसे ज़्यादा पिछड़ा हुआ है। जैन समुदाय में साक्षरता दर करीब सत्तासी प्रतिशत है। जैन समुदाय के सिर्फ़ तेरह प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो साक्षर नहीं हैं। मुस्लिम समुदाय की बात करें तो वहाँ साक्षरता दर अट्ठावन प्रतिशत है, जबकि बयालीस प्रतिशत ने कभी स्कूल का मुँह भी नहीं देखा है। वहीं हिंदुओं में ये दर पचपन प्रतिशत है, यानी सभी समुदाय के मुकाबले मुस्लिमों की साक्षरता दर सबसे कम है। बता दें कि ये आंकड़े 2001 से 2011 के दौरान जुटाए गए हैं। इन आंकड़ों को देखकर लगता है कि अभी देश में शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कुछ किए जाने की जरूरत है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के ट्रॉमा सेंटर में रेजिडेंट डॉक्टरों और अन्य कर्मचारियों द्वारा कुछ छात्रों ने कथित तौर पर हाथापाई करने के बाद छात्रों के उपद्रव और आगजनी से विश्वविद्यालय परिसर में हिंसा भड़क उठी। पुलिस ने बताया कि घटना में करीब छह छात्र घायल हो गए हैं। सूत्रों के मुताबिक बीए द्वितीय वर्ष के दो छात्र मरहम पट्टी करवाने बीएचयू के ट्रॉमा सेंटर गए और वहां रेजिडेंट डॉक्टरों से उनकी कहा सुनी हो गई। इसके बाद हाथापाई होने लगी। घटना की सूचना जैसे ही हॉस्टल के छात्रों को मिली, बड़ी संख्या में छात्र ट्रॉमा सेंटर पहुंच गए और तोड़फोड़ करनी शुरू कर दी। इससे आपात सेवा बाधित हुई। इसके बाद गुस्साए छात्र रेजिडेंट डॉक्टरों की धनवंतरी हॉस्टल पहुंचे और वहां आधा दर्जन बाइकों में आग लगा दी। वहां भी छात्रों ने पथराव किया और तोड़फोड़ की। इसके बाद तभी से विश्वविद्यालय में स्थिति तनावपूर्ण है और किसी भी होने वाली घटना को रोकने के लिए पीएससी जवानों के साथ पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। बारामूला जिले के पट्टन इलाके से सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को गिरफ्तार किया है और उनके पास से हथियार और कारतूस बरामद किए। सेना के एक प्रवक्ता ने बताया कि सेना और पुलिस ने संयुक्त अभियान से पट्टन में दो स्थानीय आतंकवादियों को पकड़ा। उन्होंने बताया, पट्टन के वुस्नुखुई के निकट संदिग्ध आतंकियों की गतिविधियों के बारे में खास सूचना के आधार पर गिरफ्तारी की गई है। गिरफ्तार किए गए आतंकियों की पहचान शौकत अहमद गनई और परवेज अहमद मीर के तौर पर हुई है। प्रवक्ता ने बताया कि इन आतंकियों के पास से दो ए के फोर्टी सेवन राइफल, दो ग्रेनेड लॉन्चर और अन्य सामग्री बरामद की गई है। उन्होंने बताया कि इन आतंकियों के पास से सेना और पुलिसकर्मियों की वर्दी भी मिली है, जिससे सुरक्षा बलों के नाम पर लोगों को आतंकित करने के आतंकी मंसूबों का पर्दाफाश हुआ है। गुजरात में पाटीदार आरक्षण आंदोलन के ठीक एक साल के बाद क्या आंदोलन टूट रहा है? क्या भाजपा आंदोलन में फूट डालने में सफल रही है? आखिर क्यों हार्दिक पटेल के साथी एक के बाद एक उसे छोड़कर जाने लगे हैं? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि आखिर हार्दिक पूरे आंदोलन का चेहरा रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले हार्दिक के पुराने साथी चिराग पटेल और केतन पटेल ने हार्दिक पर आरोप लगाया था कि उन्होंने फंड की गड़बड़ी की और भाजपा के खिलाफ राजनीति कर रहे हैं। उनका आरोप था कि पाटीदार आंदोलन अपनी दिशा से भटक रहा है और पूरा आंदोलन सिर्फ एक पार्टी के खिलाफ सिमट कर रह गया है और इससे पाटीदार समाज को फायदा नहीं होगा। अब हार्दिक के मजबूत साथी निखिल सावणी ने भी दक्षिण गुजरात के प्रभारी के पद से इस्तीफा दिया है।
महात्मा गांधी की हत्या में आरएसएस के लोगों का हाथ बताने वाले बयान पर निचली अदालत में राहुल गांधी के खिलाफ आपराधिक मानहानि का मामला चलता रहेगा। राहुल गांधी के वकील ने सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि वो ट्रायल फेस करने को तैयार हैं। राहुल ने अपनी अपील सुप्रीम कोर्ट से वापस ले ली। राहुल ने कहा कि वो आरएसएस वाले अपने बयान पर कायम है और हमेशा रहेंगे। राहुल ने कहा था कि आरएसएस के लोगों ने महात्मा गांधी को गोली मारी, इस बयान पर वो अडिग हैं। वो अपना बयान वापस नहीं लेंगे। वहीं याचिकाकर्ता राजेश महादेव कुंटे के वकील you are Lalit का कहना था कि राहुल ये कह दे कि उनका मकसद आरएसएस को दोषी ठहराना नहीं था, वो तो केस को वापस लेने को तैयार है। विवादित इस्लामिक धर्मगुरु जाकिर नायक पर मेहरबानी दिखाने के आरोप में तीन अफसरों पर गाज गिरी है। इन्हें गृह मंत्रालय ने सस्पेंड कर दिया है। सूत्रों के मुताबिक जाकिर नायक की एनजीओ को रिन्यू करने की वजह से इन पर कार्रवाई हुई है। दरअसल इन तीन अफसरों पर आरोप है कि इन्होंने बेहद गंभीर मामले में सबूतों की जाँच किए बिना संस्था का एफसीआरए रिन्यू कर दिया। मामला सामने आते ही गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने इस मामले में कार्रवाई का निर्देश दिया है। जिन अधिकारियों का निलंबन हुआ है, उन सभी ने जाकिर की संस्था की एफसीआरए फ़ाइल पर सकारात्मक रिपोर्ट दी थी। सूत्रों के मुताबिक इस मामले में कड़ी कार्रवाई का फैसला सरकार में शीर्ष स्तर पर लिया गया है। न्यूजीलैंड का तटीय इलाका नॉर्थ आइलैंड सात दशमलव एक तीव्रता के भूकंप से थर्रा उठा। भूकंप के बाद सुनामी की चेतावनी जारी की गई है। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे ने कहा है कि गिसबॉर्न तट से एक सौ उनहत्तर किलोमीटर दूर समुद्र में 30 किलोमीटर की गहराई में भूकंप का केंद्र था। भूकंप के बाद न्यूजीलैंड के लोगों ने ट्विटर पर तेज झटकों की जानकारी दी। US national tsunami warning centre ने भूकंप के करीब एक घंटे बाद सुनामी की चेतावनी जारी की। साथ ही कनाडा और अमेरिका के तटीय इलाकों में रहने वाले नागरिकों से अलर्ट रहने को कहा। बता दें कि एक दिन पहले इसी क्षेत्र में रिक्टर पैमाने पर पाँच दशमलव सात तीव्रता का भूकंप आया था। अमेरिका में आज एक रॉकेट लॉन्चिंग के दौरान धमाका हो गया। बताया जा रहा है कि नियमित रॉकेट परीक्षण के दौरान स्पेस एक्स परीक्षण स्थल विस्फोट से थर्रा उठा। नासा के मुताबिक स्पेस एक्स अपने मानव रहित रॉकेट की जाँच कर रही थी, तभी ये विस्फोट हुआ। नासा के कैनेडी अंतरिक्ष केंद्र के बगल में camp Canaveral air force station से अपने समय पर परीक्षण के लिए जाँच अग्रिम चरण में है। बता दें कि विस्फोट के कारण कुछ मील दूर तक इमारतें थर्रा गई और कुछ मिनट तक कई बार विस्फोट हुआ। आसमान में धुआँ छा गया। आधे घंटे बाद पूर्वी क्षितिज में धुंध छाई रही। घायलों के बारे में फ़िलहाल कुछ नहीं बताया गया है। स्पेस एक्स के फाल्कन रॉकेट के परीक्षण के पहले प्रक्षेपण जगह को साफ़ किया जाता है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ राहिल शरीफ ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और खुफिया एजेंसी को सीधे चुनौती दी है और कहा है कि हम अपने दुश्मनों को पहचानते हैं। राहिल ने कहा कि पाकिस्तान अपने दुश्मनों के नापाक इरादों से वाकिफ है। राहिल ने खासतौर पर पीएम मोदी और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का नाम लिया और उसके बाद कहा कि पाकिस्तान की सभी सीमाएँ सुरक्षित है। राहिल शरीफ गिलगित बाल्टिस्तान में चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अब तक की प्रगति की जानकारी देने के लिए आयोजित सेमिनार में बोल रहे थे।
बता दें कि चीन पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के रास्ते ग्वादर पोर्ट तक आर्थिक गलियारा बना रहा है, जिसका भारत ने विरोध किया है। भारत का कहना है कि PoK विवादित क्षेत्र है। साथ ही चीन इस गलियारे के बनने के बाद भारत की गतिविधियों पर नजर रख सकेगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से विदाई के कुछ दिन पहले गवर्नर रघुराम राजन ने कहा कि वे लंबे समय तक रुकने के इच्छुक थे, लेकिन सरकार के साथ दूसरे टेनोवर के एक्सटेंशन के लिए सही तरह से एग्रीमेंट नहीं हो सका। राजन का तीन साल का टर्म इसी चार सितंबर को समाप्त हो रहा है। उन्होंने एक निजी चैनल पर दिए इंटरव्यू में कहा कि अधूरे काम को देखते हुए मैं दूसरा चांस चाहता था। मेरे साथ राष्ट्रीय खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए AONE NEWS। नमस्कार।